जै स्री कृष्णा राधे राधे छिपकली आपके घर में भी होगा क्योंकि बारिस का मौसम यानि कि स्रावन का मां आने के पहले छिपकली बहुत सारे घर में चली आती है घर में छिपकली का होना आम बात है अक्सर आपने देखा होगा आपके कमरे में किसी कोने में सिलिंग पर दिबाल पर आप छिपकली देखते हैं और जाड़ू या डंडे से मार के भगाते भी हैं लेगिन क्या आपको पता है कि सास्तुर में छिपकली को मा लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है इसलिए चिफकली से ड़ना नहीं चाहिए और ना उसे भगाना चाहिए सुब असु संकेत भी माने गया है जैसे कि अगर आप शिपकली को आपस में लड़ते वे देखते हैं तो ये अच्छा नहीं माना जाता है क्योंकि कहा जाता है घर के लोगों में मतवेर या जगड़ा होने की संभावना बढ़ जाती है अगर घर में शिपकली दिखे तो क्या करें आप एक छोटा सा प्रियोग कर सकते हैं किसी भी मंगलवार के दिन ये आपके जीवन की मुस्किलों को कम करेगा आपके बरकुत को बढ़ा देगा जैसे ही चिपकली दिखे आप पहले से संभाल कर एक लाल रंग का कपड़ा रख लें लाल रंग का छोटा सा जादा ब ट्रश करने के बाद तो कपड़ा गिरेगा नीचे लेकिन गिरने के पहले आप हाँ से कपड़े को ले ले जैसे कि वो जमीन में नहीं गिरे अगर डारेक्ट आपके हाँ में ये कपड़ा आ जाता है तो इसका महा तो बढ़ जाएगा इसके बाद इस कपड़े के ऊपर झांच चांडी में गाखा पांच बैस्ट इसके और इसको दो लृऑग नहीं है उच्टले उसको अर इसको अपने ब्यापारास फ्तान में धन स्फान पर भागे आप कहीं भी रख सकते हैं आप देखिएगा एक सवा महने में आपके घर में बरकात होने लगेगी दूसरी बात यह जो चिपकली है अगर आपको घर में चिपकली दिखती है तो आप चोटा सा प्रियोग भी कर सकते हैं भगवान की मूर्थी के पास जो आपने कुमकुम चाबल रखा हुआ है थोरा सा उठा ले और चिपकली पर छिड़क दे और पुरंद अपनी मनोकामना विस बोले अग आप विस मांगते हैं वह मनोकामना जल्दी पूरी हो जाती है जास्त्रों में कहा गया है कि चिपकली जो है वह आपके धन के मार्ग को खोलता है लेकिन कुछ असुप कारण भी जैसे कि आपके घर में कोई सुमंगल बाते हो रही है कोई अच्छी बाते हो रही है अगर आपने घर में प्रवेस कर रहे हैं मरीवी चिपकली जीखे तो अच्छा नहीं माना जाता है स्वास्त पेस का निगेटी प्रवाद इखता है ध्यान लगएगा वैसे तो सपने में चिपकली देखते हैं कीडे मोकड़े खाते वे देखते हैं तो भी असुप संकेत है और चिपकली को मारना चिपकली से डरना या रेंगते वे देखना भी अच्छा नहीं माना जाता क्योंकि सपने में चिपकली आपको देखते हैं तो बुरा है लेकिन अगर आप ये देखते हैं कि चिपकली आप से डर्थ रही है तो फिर अच्छा है भविस्य में कोई बढ़िया समाचार मिलेगा लेकिन अक्सर आप देखते होंगे कि पूजा घर में चिपकली पूजा घर में चिपकली का होना बहुत अच्छा होता है घर में संपत्ती बनी रहती है दर्जता नहीं आती है लेकिन चुकि आज हम आपको कुछ खास पुरे बताएंगे यह जितने भी हमने आपको बाते बताई वो सफेज चिपकली के बहुत साई लोगों के घर में काली चिपकली भी होती है लेकिन काली चिपकली के होने से कुछ इसके निगेटिव प्रभाव भी होते है काली चिपकली कहो ना और कुछ अच्छे प्रभाव भी होते हैं अगर आपके घर में काली चिपकली है तो संतान समंदी मुश्किले परिशान करेगी यादा किये सफेज चिपकली तो सूब है लेकिन जो काली चिपकली है जैसे जिस घर में काली चिपकली ज्यादा दिखे या बहुत समल के रहना चाहिए क्योंकि काला चिपकली का मतलब होता है गर्वपात या पिर संतान ना होना संतान के स्वास्त में प्रिसानी दूसरी बात धन रुकेगा ही नहीं धन कहां से आप प्रयास कर लो कमाल हो लेकिन वो टिकेगा नहीं खर्च हो जाएंगे कभी बिमारिय होने के फाइदे भी है क्या है फाइदे किसी का भी तंत्र मंत्र क्रिया आपके उपर असर नहीं करता चाहिए वो लाग प्रयास कर ले कितना भी प्रयास कर ले टोना टोटका तंत्र मंत्र क्रिया यह सभी असर नहीं करता जिस घर में काली चिपकली होती है तो एक तरफ मुकदमा वेगरे चल रहा है उसमें आपको विजय स्री दिल बादेगा काला चिपकली तो काला चिपकली के होने से बड़ी हानी यह है कि संतान के उपर कस्ट है और पैसे नहीं टिकते लाब यह है मुकदमे में विजय होती है भूमी घर भवन का सुख मिलता है और तीसरा जो दूसप्रभा थो one कि एमनीों कि थे कि प्रवा जाता यहांने कि रहूंत हर से तंधर होता है तो तंधर मंत्र क्रिया करता है लेकिन जब रहू एक्तिव नहीं डालती हितना तो यह तहँ लेकी से तयुनत्य है कभी-कभी आपने देखा हुआ जबीन पर चलती है एक चल से बशने के लिए आप तुरंत उस जगह को साफ कर वाएं ताकि निगेटिव एनर्जी खत्म हो और दूसी तरह आप पुजा घर में दिया जला दें तो सफेज चिपकली घर में एक बार तो फिर भी ठीक है ज्यादा चिपकली होना कहीं भी अच्छा नहीं है क्योंकि चिपक कर्येर को बहुत सतर्क रहें तो बहुत तरिके के प्रियोग होते हैं अब यूप कर सकते हैं जिवकानी के लिए ताकि आपके घर में परिसॉन कालादा चिपकली में होने से बच्चों, पैसे नहीं में आप होtest, प्योंकि अच्छा यह होगा की केसमुकद में मुग्भी त आपको दूसी तरफ तंत्र मंत्र क्रिया चाहे वो कोई विवेक्ति हो आपके उपर कुछ करवा ही नहीं सकता और साथ ही आपके जीवन में भूमी का सुख देता है तो सफेज छिपकली और काला छिपकली में अंतर है वैसे तो छिपकली रंग बदलती है लेकिन अकसर कभी होता है अधिकतर वो आपको काले रंग में ही दिखेगी एकाध है तो कोई दिक्कत नहीं ज्यादा है तो समल जाए और शिपकली का जो अंग पर सरीर के अंगों पर गिरने का भी सुबसुफल होता है उसके बारे में भी हम कोसिस करेंगे अगले वीडियो में बताने का तो ह देंगे आप से बढ़ जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों के साथ सेयर करें इस वीडियो को क्योंकि इस वीडियो में हमने के बहुत खुबसूरा सी जानकारी बीदी है आपको और आप ज्यादा जानकारी करना प्राप करना चाहते हैं तो आप हमारे वेबसाइट पर आ सकते हैं वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्सिन में मिल जाएगा साथ ही आप गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं फिलाल भी डालेंगे हर हर महादेप कमेंट में लिखना मत भूलिएगा धन्यवाद